अही ज्ञान सूर्य संचरे आपणूचित प्रकाशित करे अही ज्ञान यगन सहू करे चितनू विश्व विकासित करे शाब्द प्रकाशे अर्थ उजाशे शाब्द प्रकाशे अर्थ उजाशे तर्क मर्मनव सहज विकासे ज्ञाना मृत निर्जहरे अर्घ्यसव सत्यदेव नेधरे धन्य गुर्जरीनी शुब द्रश्टी विश्व कोशनी एवी स्रुष्टी तमस ताप संहरे अंतरे सुख समजन नूठरे रेवा जलशी शक्ति दाइनी सत्य सम्मुदा मुक्ति दाइनी विश्व विहारज करे शील सत्व संभरे गुर्जरी विश्वरोपने बरे गुर्जरी विश्वरोपने बरे गुर्जरी विश्वरोपने बरे गुर्जरात विश्वकोश्ट्रस द्वारा अनेक व्याख्यान श्रेणियों चाले छे जेमा ग्नान विग्नान, शीक्षण, स्वास्थियोग, जीवन उतकर्ष, विग्नान, टेक्नोलोजी आवा घणा विश्वरोपने आवरी लिवामा आवे छे एमाज एक व्याख्यान श्रेणी नो उमेरो कर्यो छे धर्मत अत्वदर्शन व्याख्यान श्रेणी आजे आपड़े ए अंतर्गत आदणिय श्री निखिलेश्वरानन पासे थी एक व्याख्यान सांभळवाना छे आदणिय श्री निखिलेश्वरानन जी आमतो वड़ोद्राना रामकृष्ण मिशनना हेड छे अने गणा वर्षो थी ते आ काम करी रया छे साथे साथे अनेक सेवाना कार्यो पन करया छे धर्तिकम पछी पोर्बंदर जिल्लामा सत्यावी स्कूलों ना बेल्डिंग के त्राण कॉलों नी अने आ रीते अविरत ग्नान अने सेवा आ बन्नेक कार्यों चाली रया छे पोते एंजीनियर हो छे अने देश विदेश मा होलिस्टिक मेनेजमेंट मेनेजमेंट ओफ माइंड एवा अनेक व्याख्यानो पन एमने आप्या छे एमने अंग्रेजी हिंदी अने गुजर्याती त्राणी भाषामा व्याख्यानो आप्या छे अने पुस्तको पन एमना बाहर पड़्या छे happiness and peace in everyday life एमनु बहुज प्रख्यात पुस्तक छे अने आब धा उप्रांत खास्तो ए छे के विश्व कुष्णा ए अभिन अंग समान छे अमेजी आरे पण एमने विननती करिये त्यारे ते ओ अचुक एनो स्विकार करी अने अमने सतत सहयोग आपता रहा छे बेजार सत्तर थी चालतीया व्याख्यान मालामा अत्यार सुधिमा वेदांत दर्शन उपनिशदो मावीर वाणी संत कबीर भगवत गीता आत्मसिद्धी शास्त्र जिवा विश्वय उपर अनेक व्याख्यानो थाया छे आजे आपणे एमनी पासे थी रामकृष्ण परमहौंस विशे खास्तो आजे एमनी जन्मा जेंती छे तो एमना विशे निखिलेश्वारा नंद पासे थी आधुनिक भारतिय चिन्तन विकास्मा जे एमनु बहु मोट्टू प्रदान छे एवा श्री रामकृष्ण परमहौंस विशे स्वामी श्री निखिलेश्वारा नंद पासे थी एमनु वक्तव्य सांबढ़िये ओम स्थापकायचधर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिडे अवतार वरिष्ठाय रामकृष्णायते नमहौं सरुप्रथम आद्रिनेशी कुबार पढ़भाई देशायनों आभारी छू आभार व्यक्त करूँ चेवना प्रत्ते के तेमने मने आतक आपी छे भगवान श्री रामकृष्ण देनों संदेश आजे बहु वधारे प्रासंगिक थाई गयो छे इना घणा बदा कारणों छे सोथी पहली वाद तो आपनों देश जहरे गुलाम हतो त्यारे पाश्यात संस्रितीनों आक्रमण आपला देश मा थायू अन्दे आक्रमण आजे पन चालू छे एक केवी वीडम्बना छे के आजे राजनेतिक स्वाधित्ता प्राप्त करिया पछी पन आपने मानसिक रिते वधुने वधु पाश्यात संस्रितना गुलाम थता जहिये छे स्वामी विवेकानन कहता, we want the best of the east and the west आपड़े पूर्व अने पाश्यात ना सर्वस्टेशन नू समन्वे करवानुचे पन ब्लाइन्ड इमिटेशन अफ वेस्टन मट्रिस्टिक कल्चर पाश्यात संस्रितनू आंधुलानु करण करवामां ते ये विरोधी हता आज ये आपड़ा मोटा भागना दुखोनू कारण आपड़े पोतानी आध्यात्मी संसितिक गुमावी दिदी एज छे वर्तमान समयम्मा आपड़े जोईये छे अत्यार्थे भले कोरोना वाइरस ने कारणे बदा टेंशन मां छे पर देंशन मां याता है कोई नमन मां शांति न थी एनू कारण आ जडवादी संभयता एनू कारण कंस्यूमरिजम एनू कारण स्कैप्टिजम आपड़े पास्टा ता संस्तितना आंड़ानू करण्ने काड़े िश्वर मां शद्ध गुमावी दिदी और जडवादी भोगवादी सभ्यतानी पाशड आपड़े पड़ी गया अने मात्र सबसे बड़ा रूपईया बाबा सबसे बड़ा रूपईया मात्र मनी मेकिंग इनी पाशड आपड़े पड़ी गया अत्यारे पड़ी गया छे एने कारणे आपड़ा ब धर्मोनी विविद्ता नी समस्याने कालने जे विवाद, धर्मांदता कालने जे विवाद एने कारणे जो विश्वशांती डोडाई गई छे, एपन एक वर्तमान समय मा संकट नो एक कारण छे आपने अत्तन संक्षेप मां जोईशू के विरिते श्री रामकिष्ट देवनों जीवन एमनों जीवन एमनों संदेश वर्तमान समस्याव मां थी आपने उगरवानों एक उपाय आपेशे। न्यू एजिकेशन पॉलिसी करी अने ब्रिटिस गॉवर्मेंटे इने पास करी जे मां एमनी एवी इच्छा हती कि जे लोको आप आश्टतस संस्रिती मां अने आप प्रकार्नी सेक्ष्णिक पद्धती मां दाखल थाए तेवो पोताना धर्म प्रत्ते सुग धरावता थाई देवी देवताव प्रत्ते घृणानो भाव एमनामा पेदा थेई जाए आवी जातनी सिक्ष्ण पद्धती एमने लावी अने अडास ओगन चाडिस मां लॉड मेकाले पोताना पिताने पत्रमा लखे चे पिता जी हुँ सू कव एटली सफ़रता माने मडे रही चा नवी प सिक्ष्ण पद्धिते मां दाखल थाए चे ए पोताना धर्म प्रत्ते घृणा धरावतो थाई जाए चे अने पोताना धर्म ना देवी देवताव प्रत्ते पन घृणा थावतो थाई जाए चे एटली सरस्मने सफरता मड़ी रही चे वीडम ना एचे के आजे पन आज हाल च्छे राजनेतिक स्वाधिंता पच्छी पंद आपके नीकाले मुकिगे है, तो एवी स्क्छन पध्दती आजे चाली देखे जेने कालने आपलो यूआ वर्ग ए आधना अनुकर्म मा राची गेऊ चे और पोतां भर्मप्रत्ते पोताडनी अध्यात्मिक्ता प्रत्ते विम वक्ते 834 माज श्री रामकिष्ण देवन आविभावत आईचे, के वी सरस्वात, जाने के आप सम्पूर्ण उच्छेद करवा माटे, भारत मा आती सनातन धर्मनों सम्पूर्ण उच्छेद करवा माटे तेने नवी एजुकेशन पॉलीस तटेश मावे छे, अने 831 माज श्र वाइरस नो अटेक थाए तो एमां एंटी वाइरस एलोको मुखी दिए एंटी वाइरस होए जो सौफ़ेयर मां तो वाइरस नो अटेक कॉम्पिटर मननना थाए नो कॉम्पिटर हेंग ना थाए एविजी ते आपड़ा सनादान धर्म मा एक आटोमेटिक वाईरस एंटिवाईरस सिस्टम आवी गई छे कि जारे पन धर्मनी हानी थाए और धर्म पर धर्मना विनाश माटे नी प्रक्रिया थाए अधर्म जारे हावी थतो जाए त्यारे धर्मनी पुना प्रतिष्ठा माटे अधर्मना विनाश माटे सज्जनोनी रक्षा माटे दुरुजनाना संहार माटे ए इश्वर स्वयम पोते या अवतरन करे छे भगवान श्रीक्रिष्ण कहेचे गीतामा यदा यदाही धर्मस्य लानीर भवती भारत अभ्यूत्तानाम धर्मस्य तदात्मानम स्विजा मेहं परित्रानाय साधुनाम विनाश रैच दुस्कुताम धर्म संस्थापनार थाय संभवामी युगे युगे कहेचे कि जारे-जारे धर्मनी हानी थाये छे त्यारे-थ्यरे हुँ पोते आवतर गरहु छो कैन अअरे campus मांटे जे राम हता जे क्रिष्ण हता आवक्त आवे से राम क्रिष्ण रूपे यह आ धर्मनी पुनःप्रतिश्था मांटे और गरह्य Argentina और है आष्ण संस्था गर प्रथिनूज एकेपिटल होती आड़े ब्रिटिश राजेनूं कल्कत्त अनने कल्कात्ता ना एक सेंटेर होती जनाथी अक्का देश मा एक फेलातू हतूं है टले सेंटेर माः जाने अटेक करऊ होए तो माने कलकत्ता माज, कलकत्ता नी पासे ज अने पाचु एमने गामडा माँ जन्म ले हो तो पलकता ने पासे एसी मिल दूर ना एक गामडा माँ कामवपुकुर माँ जन्म थाई चे अंग्रेजी केलेंडर प्रमाणे मनों जन्म दिस अधार फेबरुआरी चे पन आवर्षे अलग अलग तारिखे आपड़े उजववी चे आवर्षे पंदर मी माज ना उजववाना चे तो दिथी प्रमाणे तो अधार मी फेबरुआरी अधासे चत्रिस ना रोज श्री राम किष्ट जाने के आ पाष्टात संस्रीति नों जे आक्रमन थावनों चे ने खालवा माटे सनातन धन दन दी रक्षा माटे स्री राम किष्ट देव जाने के पोते अवतार रहन करेशे अने बाकी ना अवतारों में तो आपड़े जोईएचे राक्षे नों वद करेशे एमनी पासे कोई शस्त्र नथी, कोई अस्त्र नथी, आपने जोईएचे एमनों फोटो, एतो हमेसे समाधी मा मगना, पण एमने पन राक्षसों नों वद करेशे, आपने त्रोन राक्षसों नों आजे वाद करीशे, के वा त्रोन राक्षसों नों वद करेशे, उती पहला आमने जे राक्षस नो वद करियो है छे संशे राक्षस जे पाश्चात्य संस्रिती मां अने पाश्चात्य सेक्ष्णिक पद्धती मां दाखेल थैला बधा आपड़ा युवानो ए वकत ना जो ए बधाई मां अने आजे पन शंशे आवी गयो छे इश्वर छे के नहीं कोने जो ए शे इश्वर पूराव सुचे अन्य टलाज माटे आपड़ा बधाना आधुनिक मानोव ना प्रतिनीदी रूपे आपड़े जे आधुनिक मानोव जे अग्णेवादी बनी गया छित्व नास्तिक बने के गया जे ना प्रतिनी रूपे नरे ना दत्त ये शीरामक्ष स्कॉटिस चर्च कॉलेज मां भनता हाता अने कांट हेगल हर्बर स्पेंसर जौन स्टुवार्ट मिल अब पाश्चा ते दारश्रीन को ना पुस्तो को वाची अने अग्नेवादी बन गया हाता अने इश्वर माती विश्वास गुमा भी बेठा आता पड़ेमने सत्यनों साक्षात करके वाणे बहुत आला वेलिया थी अने इटला अमाटे कलकत्ता मा कोई पन संत आवे तरता जेमने जेने पूश्ता अच्छा महाशे आपे शू इश्वना दर्शन करिया चे क्या ही थी आप तो बहुत ध्यान मा इश्वना ध्यान करो चो तो मारे आपने एक प्रश्ण पुछवो चे महाशे आपे शू इश्वना दर्शन करिया चे थोड़ी वार तो महर्शी देवेना टेगोर नरेना तरप जुए चे अन पच्छी के चे बेटा तारी आखो तो योगीना जेवी चे तारी आखो तो सुन्दर चे योगीना निराश्त है छे घुए चाहू चे मारा प्रश्ण उत्तर मारी आखो के वीचे ना थी मारे कही मतलब न थी बहुँ निराश्त है छे एक वार कॉलेज मा गया हाता तेदीस से एवी थाई के कॉलेज मा जे अंग्रेजी ना प्रफेसर हता ते गेराजर हता एटले प्रोफेसर विलियम हैस्टी, पोते क्लास लेवा आवे छे, कावे पढ़ावी रहाता कवीता, वर्डस वर्थी कवीता, कवीता नू नाम छे, दे एक्सकर्शन, एक कवीता जारे पढ़ावी रहाता, यह में वणन आवे छे, कि कवी प्राकितिक संदेर जोई, अनि अतीचेत प्राफशा विल्य भश्टच कोई हाहा, एक व्यक्टती ने जोया चे जिने वारमवार समाधी ने वस्ता प्राप्त थाई छे अनि ए व्यक्ति कलकत्ता मां जर्य चे तमें धारो तो तमें पण इमना दर्शन करी शको दक्षिनेश्वर मा ए रहे चे इनुँ नाम चे रामकृष्ण परमांस। अनि पछी नर्यनात विचार करें चालो आटला बदा बाबा जिवना अपड़े एमनी कसोटी करी चालो आ बाबा जीनी पण कसोटी करीं अनि कसोटी करवा माटे दक्षिनेश्वर आवे चे दक्षिनेश्वर मां तेयारे श्री रामकृष्ण देवपुताना ओडामा बेसी नानी पार्ट पर बेशी अने भक्तों साथे वातों कर रहे हाता, भक्तों नीचे बेठा हाता, नर्यन नात आवे छे, त्यारे तो कॉलेज ना विद्यार्थी नर्यन नात दत्त, आवी ने बेशी जाए छे एक खुणामा, थोड़ी वार पछी कहे छे, वह इश्वर नी दर्शन करया छे, एटलुज नहीं, जेम तने जोँछू, एथी बदू प्रत्यक्ष रूपे हुए ना दर्शन करूछू, एटलुज नहीं, कहे छे, तुँ चाहे, तो तने पणे ना दर्शन करावी सकूछू, कि भी बात? आतो धर्मनू विग्नान, धर्मनू विग्नान सु कहें, हाईडाजोगेश ऑक्षर्ण गेस म sechs बनने मढ़ी ने पानी भन से, ना आमे मानता नति, हाईडाजोगेश रहां, आकोसन करें कूछू बाने का था पानी भात? आमा मानमारी भात नति, तंहे लेबरेजरी महा उ उत्वो, हाइडाश्न प्रॉसेस करो, न?, ही नो तो तमें के जो, एभी जिते शी रामकिष्देव चैलेंज देनी केचे, में पोते इश्वना दर्शन करिया छे, तुछाहे तो तने पन दर्शन करावी शकुछे, पन लेबरेटी माँ उपड़ से, साधना नी प्रशना माँ उपड़ से, अने नरेनात एकसेप्ट करेचे, चैलेंज एकसेप्ट करेचे, इमने जे प्रमाने कहेचे, साधना करेचे, काशिपिर उद्यान बाटी माँ, काशिपिर ना बगीचे माँ, यहने निरुकल्प समाधीनों आनुभव पर थाएचे, अने कारण के इमने पोते इश्वना दर्शन करिया हाता, ने पोते व्यानितस्तु, विदाहमेतं पुर्शं महांतं, आदित वण्णम्तमस परस्तात, तमेव विदित्वाति मृत्य मेती, नान्य पंथा विदित्ये नाया, मे परंपुर्श्णे जोहिलिदा छे, जेने जोया बात, बद्धी जातना दुखो दूर थे जासे, एवी वात एमन करी छे, स्वामी विवेकानन्दे त्यारे एए शिकागो विश्व दिर्सवामा स्वेता शेत्तन स्लोग जे संब्लावियोतो, इनी पाच्वाण मेनी अनभूती हती, आविली ते जाने के आधुनिक मानोना प्रतिनी रूपे, नरेंद नात, दत, जे पाच्वाति स्वामी विवेकान बने छे, पाश्चात जलवादी सब्वेताना प्रतिक रूपे, पाश्चात नास्तिक मन वाला प्रतिक रूपे, भारतिय प्राचीन संस्तितीना प्रतिक एवा श्री राम कृष्ण देवपासे जाए छे, अने आविरितनो उत्तर मेडवे छे, ए जाने के पाश आध्यात्य संस्तिती पर आध्यात्मिक भारतिय संस्तिती नो प्रभुत्व ए जाने के पूरवार थाई जह, आघटना द्वार। एक पूरवार थाई जह, आध्यात्य संस्तिती अध्यात्य पर आध्यात्य वार्भुत्व एक वार। स्तोत्र लख्यो यमना सु कहे छे संशे राक्षस नाश महास्त्रम यामी गुरुंग शरणम भववेद्यम संशे राक्षस नोबत करें, बिजा के राक्षस नोबत करें? बिजा राक्षस नोबत करें एचे भोगवादी राक्षस, उपभोगतावाद रुपी राक्षस, consumerism, उपभोगतावाद एट्टो बद आवी गयो छे, simple living, high thinking तो अवे दूर थे गियो, अवे तो high living, simple thinking, sometimes no thinking, सादू जीवन तो अवे गयो, बद्धाने चलसा चलसी से कोण वधारे किटलू मोटू package, कोणे किटला ने मड़े, ज़े package जो मारा बित्रने वधारे मड़े, अनि मने नहीं मड़े, तो हूँ आत्मत्या करीश, आत्या निया psychology आवी गयी छे, गयो आनो म package, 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 पैसा, पैसा, सबसे बड़ा रुपईया, बाबा, सबसे बड़ा रुपईया, पैसा पाचल पागल थे गया बदाए, तो शूँ पैसा ने आवश्यता न थी, अवश्य छे, पर्ण क्या सुदी, रोटी कपड़ा मकान, साइकलोजिस्ट लोगों के छे, आत्रों सर्वे करने जेए은, के एक व्यक्ती न मनमा, जारे जहां सुदी, जयरुर्टा पर्ण क्या स्वर्ण कर्व ऊपर थातो जएच, जयंजं पैसा आवेचे, इमें पैसा वेचे, एमें हैंहाँ रिद्धी जयरोन थे जयाए, येना पच्छी कर पाच्षो नीचो जएच, अन अपनेशा वंगे पूर्वार चैनल शेहं में फैले में कंरेंगर है। जोती पर केपीटैनिकम भादारे चैनल शेंट वाने चैनल को सिजना भादारे चैनल को अश्रांता है। तो मात्र पईसा द्वारा आपणा जीवन में, ए आपणा जीवन नों उद्देश न थी, आपनों जीवन नों उद्देश चे शांती प्राप्त करवी, और शाष्वत सुक और शाष्वत सांती नों स्रोत दरेक मनिश्रमा रहेलो चे, पोताना रिदे मां रहेलो चे, और ए जीवन नुँ लक्ष छे, आ श्री रामकृष्ट देवे पोता ना जीवन द्वारा बतावियो, मात्र संदेश द्वारा नहीं, येमने जे पांच रुपिया नो पगार मलतो तो पुजारी तेरी के एना माटे पने सिग्ने चकार नोता जाता, आपो तो आपो, अने तेम चता आनन मां नित्य करता, गीद गाता, येमने पोते जीवन द्वारा बतावियो दिदु के वगर पहिसे पुण केवी ते आनन दिरीशे कर कें, आनननो सुर्थ, आत्वर शांती नो सुर्थ, सुक्षांती नो सुर्थ, रिवे मां रहलो छे, अन इटले, येमने कहुँ, इश् सुधी त्याग ने करवा मावे, त्याहा सुधी साची शांती नी मड़े। पैसा कमावा बहुँ आवश्यक छे, विशेश करेंग रोहस्तों माटे बहुँ आवश्यक छे, आनके पैसा द्वाराज इवन चैरिटी पन थासे, दान पन को पुन्य करी शकाए, तो के भी तो करी साचार ले, रेया वगर एणा विरोध मा स्री राम क्रिश्था कहे छे, एटला माटे मने सुखरिऊ। गंगा नदीने काठे बेशता एक हाथ मां पैसा लेता एक हाथ मां माटी लेता टाका मांटी मांटी टाका बंगाडी मां पैसा ने टाका के टाका एकले रूपिया टाका मांटी मांटी टाका के बने एक चेम करी अने गंगा मनाकी देता आम करता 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 इमना मन मां पैसा प विच्छी निनों डंक लागता। अरे पैसा सु धातूनों सपर्ष पंड सहन करी नहीं दोता सकता। पच्छी ते एक बार एवी स्थिती थे गे। एटले माटी ना पात्रमा इमने भोजन लेऊ पड़त। आवाज जैरे नरेंदनात ने खबर पड़ी त्यारे बहुत नारास्त थे गया। तमेलों को पोत्वता ना गुरुने महान बनाव माटे गम्मेवी वातों भेती मुको छो। अरे ये पनलों को गें, अमारा गुरु पैसानों सविकार न सीजी करता है, ठीक छे पैसानों संग्रा न सीजी करता है ठीक छे। पर आभी बदी मोटी मोटी वातों, ये पैसानों सपर्षता है, धातों नों सपर्षता है, जाने विची नों डंख लागे, और हाथ आडा सी जाए, हाथ वाका वड़ी जाए, अभी बदी सुवातों करो जो, एक दी से नरेननात गया हाता दक्षिरिश्वर, ये इमना ओडा देव तो तेहां ओड़ा मन होता, काई भक्तों साथे पंच्वर्टी तरफ गया हाता, अचाना केना मन मा विचारावियो, चलो, आज बाबाजी नी सरस कसोटी करी लेए, बस पच्छी एमने सू करियो, एमने पोता ना खिसा माती चांदीनों रूप्यों होतो, ए नरेननात स्री रामकर्ष्ण देव ना जे विचानों हतो, जेना उपर बेस्ता, एनी नीचे एक चटाई हती, एक चटाई नीचे अमने रूप्यों राखे देतो, सादली, सादली नीचे रूप्यों राखे देतो, हवे श्री रामकर्ष्ण देव थड़ी वार पचे आव्या, नरेन बेशाहा जाही शे जाने के विचीनों डंत लागे वपा थे गिया ुपा थे गिया ुपा जोई जारी पचाडी करने रूपियों नीचे पड़ी विचार् करे चाहा ूपने रूपिव निचे पड़ी आगे प्राथुनी चुकरियु ने पची गुरुने स्विकार करवा। पर आप्रमाने बद्धुज राक्यु। पवित्र जीवन जीव्या। तो तमारा पत पर चालवा माटे आवी चु। ये पते तमें जाओ चेज पते मने पन लेई चालो। स्री रामकिष्ण दे बवग प्रसन अतया कारणे यमने मा काली ने खुब प्रात्ना करियाती के ना मनमाती बदाज आवा विचारो दूर कर देजे। आतरफ हजी एक वार स्री रामकिष्ण सार्दा देवी बेठा हात एकला। तो पहला तो स्री रामकिष्ण देवे मा शार्दा नो इंटर्विली दो। हवे मा शार्दा देवी रामकिष्ण देवनो इंटर्विली दो। अच्छा तमने एक प्रस्ण पूछो। अच्छा साचू कहेशो। हाँ साचू कहेश। साचु कहो तो तम्हें मनें कई द्रिष्टी थी जुओ जो शी रामकिष देवे करे शाचु कहूं जे मां त्या मंदिर मां छे इतले के मा भावतारिनी मां काडी भावतारिनी इनूं मंदिर छे जे मा त्या मंदीर मा चे अने जे मा जगदंबा त्या नौबत खाना मा चे नौबत खाना में इमने पोता ना गर्वधारेनी माता चंद्रमणी देवी ए रहता था ए मा जे त्या चे एज मा मारी सामे बेठा चे साचु कोचु मूतमने साक्षात जगदंबा रुपे जोगुचु आ सुधी कोई पती पोतानी पत्नी नाट्वधू सन्मान न थी आप्यू एट्रूज नहीं फलहारेनी काड़ी पुजाने दीव से पांच मी जून अडास बहुतेर ना दीव से फलहारेनी काड़ी पुजान शोडशोप्चार पुजा करी शोडशी पुजा तरीके प्रख्याच छे आखी रात एमने पुजा करी पन सामे आसन पर कोने बेशाड़िया माशार्दा दीवी ने पोतानी पत्नी ने आखी रात एमनी पुजा करी साक्षा जगदंबा रूपे साक्षा जगदंबा रूपे एमनी पुजा करी चल्ले पोतानू सर्वस एमने समर्पित कर दिदू पोतानी तपस्यानू फोड़ा पी दिदू पोतानी जप्मड़ा पी दिदी अने पची प्रणाम कर्या सर्व मंगल मंगल ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्रम्बके गोरी नारायनी नमोस्ते सिस्टि स्थिति विनाशानाम शक्ति भूते सनातनी गुनाश्ये गुणमे नारायनी नमोस्ते श्रणागत दिनात्र परित्राण परायने सर्वस्यारति हरे देवी नारायनी नमसुते आम करी अने साष्टांग प्रणाम करे अने आतरफ माशारदा देवी तो समाधिय वस्ता माचा लगे यमने तो खबर पड़ न थी जे माशारदा देवी रामकृष्ट देव ने माता श्यामा शुंद्री देवी ने जयरे खबर पड़ी त्यारे ए तो दुखी तुखी थाए गया अने कहवा लाग्या अरण पोटानी पत्ती ने मा कई ने बोलावेचे हवे तो हद करी नाखि यह पूजा पन करी नाखि तो हवे तो यह संसार मांसे नी और जिल ने नी मारी दिख्री बिचारी सारू ने कोई बामा कहवा वोडो नहीं रहे स्री रामकिष्ण देवें जारे कवर पड़ी कहें, मा, सासुमा, तमें चिंता करो मा, तमारी दीक्रेने पाचरती एट्रा लोकु मामा कहीं ने बोलाऊशे, यहरान परेशांती जासे, खरे करे मज थो यू, पाचरती जारे मा शार्दा दिवी ने, जारे एमने स्री विश्वनी नारी नूँ जाने के सन्मान करिए, और समस्त विश्वनी जे नारी शक्ती छे मात्र शक्ती एने जागरत करी, मा शार्दा देनो माध्यम थी, और पछी स्वामी विवेकान कहें, मा शार्दा ना आगमन थी, फरीती शक्ती नो पुनुरुगधार थेवेश आओ नरी शक्ति नुँ जागरान ठशे महाँ सारदय दिवी माध्यम्टी। अनि ए महाँ सारदय दिवी माध्यम्टी। श्री राम केश्ि दीवी महा समधी थाई छे। स्री राम के जितला शिष्यों माने मा मानेशे, इमना ग्रस शिष्यों, सन्यासी शिष्यों, एटलूज नहीं, स्वामी विवेकान नी शिष्याव आवेश अमेरिका थी, इंगलेंड थी, सिस्टर निवीरता, मिस्स मेकलावड, मिस्स ओलीबुल, आपन माहाश आरदाने पोत उधाना पिऊ, और यमने पड़ कही हुतु के, तमारे बधाने आबदू करवान जरू नहीं, मैं सोडा ना करूछ तो मैं एक आना करो, ठीक छे, तो बेचार संतानों पची भाई बेननी जम रहो, पन पवित्र जीवन विशे स्राम कर्ष्यों केहे चे, काम कांचन ना त्य अधाने त्याग मिवात करेच, तो आउपभोगता वाद रूपी राक्षण नोबद यमने के विशे करेच, कांचन ना पोता ना जीवन द्वारा बतावी दिदू, कि सादू जीवन जीववाती पन अनंत शांती मले सके चे, तो अने देनीक जीवन पन शांती ते रही सका अनि आ त्याग नो उच्चतम आदर्ष एम ने बतावियो, श्री रामकिष्ट देवे, अनि मा श्रार्दा देवी ने आ विरीते जगदंबानु एमा निरूपन करी ने मात्र शक्ती ने जागरत करी, आ बीजो राक्षस नोवद आने त्रीजो राक्षस नोवद छे ए धर्म आन्दता रूपी राक्षस, अत्यास उदी धर्मने धर्म बच्चे नो घर्षन हतू, हवे नवी समस्य आओ भी थे श्री रामकिष्ट देवना समय मा, कि धर्मने धर्म बच्चे संगर्षन सरू थेगी, कि इटलाग धर्म एवा कहे छे कि अमारो धर्म साजो छे, आनि बा जल्दी थी नरख मा मकवला माटे अमना जमे तबावनों मातू धर्षी जुदू करी देएची, जल्दी थी तम नरख मा पुचाड़ी देएची, काहा तमे स्विकार करो माट, अनि केटला लोईनी केटली नदिव वही छे, स्वामी वेकान कहे छे, कि आप आस धर्मांदत आने जाकारो देवो जए, अनि स्री रामकिष् देवे सु करिए, स्री रामकिष्ट देवे स्तरवधर्म समन्वेनी स्थापना केविते करी, पोते वेदा धर्मों στην साधन पोते करी नदेर्शन पहला मालू गैवरी दर्षन करी, पची अनुमांजी निकाल्य गैवर्षन कर उता पूरी पासे और हैं इसलाम धर्मनी साद्ना करीं इस स्में धर्मनी आंत में आउने महमत पेजिवारण धर्शन थेया, पह जिस धर्मनी अपते तब बनए behö says वेटी पड़या पंचुल्टी नीचे आ वärtर्शन थेया आम बद्धा धर्मों नी साधना करीने मने कहिऊ जोतो मौत तो तो पत जेटला मत तेटला पत में पोते बद्धा धर्मों नी वारम बार साधना करीने जोईडी दू छेवते जे पहुचाये छे एक स्तीती पहुचाये छे परमाननी स्तीती ए मंजी लेक छे रस्ता अलग लग पत गणा बदा चे पण मंजी लेख चे जोतो मत तो पत जेटला मत तेटला पत पत भले अलग हुए पण छेवटे एक जग्या पोच बनूँ छे बहुँ संदर उदाहन आपी ने कहे चे स्वीरामपिषदेव एक तड़ावना चार घाट चे एक घाट थी हिंदु जेन कहे च जड़ ले आवे बिजा जगाटKI मुसलमान गे फ़्येक फाणी फॉटर फॉटर ले आवे ती जग्या नाव ट़नीथ आपो के जेते आपो। के जो आप वर्तमान समय मां कोई ने आपने आदुनिक मानों नेम कहेशू के बदा धर्मों ने समान ने आपने स्विकार वाजोई तो कोई नी माने पन जो एक व्यक्ति वारम वार एक पची एक बदा धर्मों ने साधना करी और डिमॉंस्टेट करे वोताना जिवनी प्रयोक शाड़ामा प्रयोगों करी और पच्छी जो ए डिबांस्टेट करे के हाँ बद्दा धर्मों एकच परयोगों सत्तर तरफ लई जाये चे तो तो आधिनिक मानों मांच चे अनने कहे चे फॉर्चिनेटली देस अल्रडी हैपेड अनने अल्रडी थाइगी चे श्री रामकृष आपने हजी सुधी यह वात समझी ने तरह चक्या अन्ने इतला मांटे और नौल जे ट्रहेंड भी महान इतिहासकार यह जारे ब्रीटिश आरेमी मां हता है अमने पोतानी नजर सामें जोईऊ के पोतानी नजर सामें जोईऊ फर्स्ट वर्लड वार मां त्यारे ते पोते जीद महाता नजर नी सामें हजारों लोग को मरी गया बहुच अमनों दुखी थाईगी वान सुध मानों सभेतानों आज चेवटे बद्दी विनास्ती जैसे संपुन विनास्ती जैसे अन्ने हजी स्री रामकृष्द हुच जीवन वाची ने मने बहुच अमना आशाम प्रक्षटी अन्ने पाचरते अमने कही होतु, the present chapter of the history had a western beginning, but if the world has to survive from self-destruction in this atomic age, it must have an Indian end. कहें चेए आपड़ी सभेतानों प्रारमतों पाश्टत संसिती थे होतो, बन जो आपड़े आटॉमिक एज मां, जो खरेखर आपड़े बचू हशे, संपुन विनास्त माती बचू हशे, तो एनो अंत भारती सभेताती थावो जोई, भारती संसिती, भारती मुल्यों ने आ अने पच्छी तेव कहें चेए, के एंपरर अशोका's principle of non-violence and Mahatma Gandhi's principle of non-violence and Shri Ramakrishna's testimony as to the harmony of religions, these are the attitudes and the values which will save the whole world from self-destruction. कहें चेए, के अशोक अने महात्मा गानी ना इंसाना सिध्धानतो, अना श्री Ramakrishna's देवे पुर्वार करेला पताना जीवनमा सर्वधर्म समनमेना संदेशो, सर्वधर्म समनमेनो संदेश, आज एवा विभुल्यों छे, जे आपनने संपून विनास्त माती बचावी शक् अमर्ते भारती संस्तिती मां छे, एनना अटला माटे अर्नल्ड ट्वाइन भी कहीं, अने श्री Ramakrishna's देवे पुतना जीवनमा बतावी, एमना ओल्डा मा महावी तर्थंकर अने भगवान बुद्धनी मूर्थियों रहती, एना विश्यते वो वातो करता, सिख जे सीपाई होता, एने साथ सिख धर्नी वातो करता, अने केटला एमना अनुयाई होता, जे मां क्रिश्चन पन हता, सिख पन हता, मुस्लिम पन हता, जे लोग एमनी पासे आउता, अमने एमनी पासे थी, ते ओ उपदेश ग्रवन करता, तो आवी रिते, आ युग मां अत्रों राक्षस सिर्मकृष्ण देवे, कहा, संशे राक्षस न वातो करियो, कहीने पुता ना जीवन नी अनुभूती ना बल पर आमने करें कहा, इश्वर छे, युग मां दर्शन थे सके चे, तमें चाहो तो तो तमें आपने ना दर्शन करी सको छो, अने इना मांटे कहीन तमारे संशा चोड़वानी आवश्चता न थे, संस्वा रहता है रहता सु इश्वर न दर्शन थे सके, संसारी कितला भक्तवे पुछू, स्री राम केंदेव कि अवश्चता थे सके, बढ़ एक वात याद रालागिचो, जो पाणी मां नाव हशे, तो काई वांदो न थे, पन जो पावमा पाणी आवशे, तो नाव डूबी जासे, तमे संसार मा रहो, जराई वान्दू न थी, पड़ संसार तबारा मन मा आवशे, तो तमे डूबी जासे, एटले के अना सक्ति पुरोग संसार करो, अना सक्ति पुरोग संसार करो, अना सक्ति पुरोग संसार करो, अना सक्त वस्तु विवेक करो, एते के नित्य सुचे अनित्य सुचे एना विशनों विचार करो, आचे ग्णानियों। और पर आदुनिक मानों माटे, वर्तमान युग मा जे आपने शांती खोई बेटा चेना माटे थेईने, बहु सरण भाषामा, सरण दृष्टांतो द्वारा स्री रामकेश देओ, पोताना जीवनी प्रव्यक्षालामा एक्स्पेरिमेंट करीने आपने बतारेचे, कि आ त्रोन वस्तु, संचै राक्षस नो मड़ी सके छे, अन्य त्रीजु जे धर्मान दिता रूपी राक्षस नो वद करियो के विर्ते, सरण समन्वेनी साधना पोताना जीवनमा करी, आपने दिमांस्ट्रेच करीने बतावियो, आस यो एमने हजी एक वात करी, जे स्वामी विवेकाने पची एना संदेश ने प्रत्यक मनिश्व मां तो ए जिश्वत रहला चे, तो पहले एनी सेवा केम नथी करता, अन्य श्री रामकिष्ण दे पोते आच्राण करीने बतावियो, वारानसी दर्शन मांटे जता था रस्ता मां, एमने जो यू देवगर नी आसपास मां, बहुता ट्राइबल्स, आद तो रामकिष्ण देव सु करियो, यह रड़ता रड़वा ला गया, और पहला आदिवासे ने वच्चे बेसे किया, जा मारे तिर्थियातर नती करवी, वो तो आ लोको नहीं साते रही सेवते मत्र वावने कलकता थी, पाचा बीजा पैसा लावा पेड़ा, कपड़ा लाव गरीबोनी सेवा करो, तो रामकिष्ण देवपासे देव पास रही आपयो बध्त्र वाव, पित्र वो खवव, आकार忙 अठिती देवं-ब्तम ने नवा मन्त्र आपको चोँ आप को सेवा सेवा थी, बहुव बधार यान्यक मन्त्र भात ब случае, डेव, जा मित्म हमार जमन करकत महत्वना छे एछे दरिद्य देवो भव रोगी देवो भव आवी रिते शीव ग्रांती जीव सेवानों आदर्ष स्री राम पिष्ण ने आपयो अने आधना युग माटे आजे संदेशो छे यत्यन्त महत्व पुण छे ने आपने जारे आजे मन्नी शांती गुमावी बेठ छे बदा टेंशन माँ छे तैरे शे राम पिष्ण देवा पड़ने आध्यात्लिक एना माटे नो भात्यु आपे छे के मनमा शांती नो स्रोत रहलो छे मात्र विजु काई करवानों नो थी वनमा जावानी जरू नती हिमाले जरू ने जरू नती जरू नती जेका ही तम्ये बनिशके एटलू तमें त्याग करो अने आविते त्याग द्वारा तमने अंदरनी शांती मडशे अने आजे धर्मांदेतारूपी राक्षस ना वदयमने कईू जेने जे सारू लागे प्रमाने जेने पोतानों जे मार्ग लागे कोई धर्म परिवर्तन करवानी आवश्चत नती बद्दा धर्मों एक परम से तरफ लई जाए चे पुत्पताना धर्म तरफ आगरवदो पन वीजाना धर्म खोटा चे इवी बात ना करो धर्मांदेतार नों त्याग करी पुत्पताना धर्म तरफ आगरवदो तो तमने शांती मड़ से आविरिते बहु संदर एमनो अच्छानक आकसमी कृते शीरामकिष देव साथे मुलाकात थाए चे अने एमने मुलाकात पची एमने एट्रिवधी शांती मड़े चे कि आत्मतियानों इराधन में बदली जाए चे पची जेकाई शीरामकिष देव वातो करता है पोतानी डायरी मां लखी राखता अने स्व स्वामी विवेकान आगरती प्रकट थाए चे आज डायरी जे दिवसे शीरामकिष दे उपदे शाफियो चे एज दिवसे एमने पोते विस्तार्ती बदू लखी राख्यू छे एज बादायरी पाश्वर्ती रामकिष न कतामरुत रूपे प्रकट थाए चे पहला अंग्रेजी मैंनु नाम थाए चे गॉस्पल श्रामकिष न अन पची फ्रेंच, ग्रीक, डच, स्पैनिश, जापानेज विवीद भाशा वैन अनुवाद थाए चे अने हज्जारों लोकों ने आजे ए पुस्तक शांती आपी डेए चे बहुत सुंदर-सुंदर उधारण अधुद द्वारा सुन्दर सुन्दर वारताओ द्वारा श्री रामकिष्ण देवे जे आजना वरत्मान युगना मानोवनी समस्याहाँ नो जे ší थाजन करूँ ऐज रामकिष्ण कम्रितमा बढ़े चे ए रामकिष्ण कम्रितमा नो जे में تھोड़ों हिस्स्वापने थो रोमा रोला तो त्यांसुदी कहा चे, he was the consummation of 2,000 years of spiritual life of 300 billion people. 30 करोड लोको, त्यारे जंता, त्यारे जंसंक्या भारत नी 30 करोड हती, ये 30 करोड लोका नी 2000 वर्शों नी साधना नू परिणाम चे, श्री रामकृष्ट देवन जीवन, अध्भूत, ये समस्त जीवन नी साधना, ये श्री रामकृष्ट दे एक जीवन मा कर ली दी, अन्य एटला माड़े सौथी पहलू ने जीवन चरित प्रकाशी थायू, ये मैक्स मुलर प्रकाशी थायू, प्रोफेसर मैक्स मुलर लाइफ and message of स्री रामकृष्ट देश, विदेश मा केटला महान विद्वानों महान इतियास करो, महान लेख को, अजे श्री रामकृष्ट देवने कहें चएकि स्री रामकिष्ट देवनों संदेश, वरतमान यूगनी समस्याओं और युद्धूने समाधान कर शे, मानोवना मनमा शांती आपसे और विश्व शांती माँखे पुने प्रताय प्रासंगित शे भगवान स्री रामकित द्यों ने अप्णे प्रातना कर शें? देशो आपने आपना जीवन मा उतारी आपनों मानों जीवन धन्य करी शक्किये और शासे शाते विश्व शांती मा पण प्रदान करी शक्किये उपना श्री कुमार पढ़े देशायनों खुबको भाभार मानुश्यू कमने आत्ता कापी छे आप सव प्रत्ते सुबेचा दा जी ये, बधी वातो करी आजे, आजे ना समय मा पन केटली बधी प्रस्तुत लागे छे, आजे पास्चेत्य संस्कृती नू आंधु अनुकरण थाई रहुँ छे, अने समगर विश्व मा जे आरे आपड़े द्रश्टी करिये छे, त्यारे ख्याल आवे छे के विश्व शान आंती एकदम डोलाई गई छे, त्यारे रामकृष्ण परम्हांस नो वर्तमान समस्य मा थी उगरवानो जे उपाई आपे छे, तेनी वात, एमने बहुझ सरस प्रासंगी करिते, आजे एमनी केटली प्रस्तुत ता छे, ए विश्वात करी, आटला टुंका समय मा एमना विश्य केवू, ए बहु अगरी वस्तु हती, पण एमने आजना आधुनिक समय ने, साकली ने, जे कईू के रामकृष्ण परम्हांसे एंटी वाईरस नो काम कर्यू, अने एनना माटे एमने जे साधनों पन बताव्या, कि जेमके प्रार्थना, ध्यान, ग्नान योग, कर्म आधानी वाद करीने एमने ए दर्शाव्यू, कि आजे जे उप्भोगता वाद रूपी राक्षस छे, कि धर्मांधता रूपी राक्षस छे, एनने केवी रिते हनवो, तो आवु एक सुन्दर व्याख्यान, आपवा बदल स्वामी श्री निखेलेश्वरा नंजी नो, मुआ भर मानुचू